LFHS शिक्षा चैनल में आपका स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। प्रिय छात्र, आज हम आपको इस बारे में बताएंगे कक्षा 9 NCERT Hindi lesson 2।
Dear student, आज हम पढ़ेंगे class 9 kshitij बुक का पाठ 2। पाठ का नाम है lhasa ki aur और इस पाठ के लेखक हैं राहुल सांकृत्यायन। तो आइए हम पहले इनके जीवन परिचय को समझते हैं। राहुल सांकृत्यायन का जन्म सन 1893 में गांव पंधा, जिला आजमगढ़, उत्तर प्रदेश में हुआ। इनका जन्म कब हुआ? 1893 में। उनका मूल नाम केदार पांडे था। उनकी शिक्षा काशी, आगरा और लाहौर में हुई। सन 1930 में उन्होंने श्रीलंका जाकर बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया। तब से उनका नाम राहुल सांकृत्यायन हो गया। राहुल जी की पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, तिब्बती, चीनी, जापानी, रूसी सहित अनेक भाषाओं के जानकार थे। उन्हें महापंडित कहा जाता था। सन 1963 में उनका देहांत हो गया। राहुल सांकृत्यायन ने उपन्यास, कहानी, आत्मकथा, यात्रावृत्त, जीवनी, आलोचना, शोध आदि अनेक विधाओं में साहित्य सृजन किया। इतना ही नहीं, उन्होंने अनेक ग्रंथों का हिंदी में भी अनुवाद किया। क्या किया? इन्होंने ग्रंथों को हिंदी में अनुवाद करके लिखा, जिनमें प्रमुख है मेरी जीवनी यात्रा, इसके 6 भाग हैं, दर्शन, दिग्दर्शन, 22वीं सदी, वोल्गा से गंगा, भागो नहीं दुनिया को बदलो, दिमागी गुलामी, घुमक्कड़ शास्त्र उनकी प्रमुख कृतियाँ हैं। कृतियाँ मतलब रचनाएं। साहित्य के अलावा दर्शन, राजनीति, धर्म, इतिहास, विज्ञान आदि विभिन्न विषयों पर राहुल जी द्वारा रचित पुस्तकों की संख्या लगभग 150 है। इनके द्वारा रचित पुस्तकों की संख्या कितनी है? लगभग 150। राहुल जी ने बहुत सी लुप्तप्राय सामग्री का उद्धार कर अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य किया है। मतलब जिस सामग्री लुप्त हो चुकी थी उसका इन्होंने महत्वपूर्ण कार्य किया है। यात्रा वृत्त लेखन में राहुल जी का स्थान अन्यतम है। उन्होंने घुमक्कड़ी का शास्त्र रचा और उससे होने वाले लाभों का विस्तार से वर्णन करते हुए मंजिल के स्थान पर यात्रा को ही घुमक्कड़ का उद्देश्य बताया। क्या बताया? यात्रा को ही घुमक्कड़ का उद्देश्य बताया। घुमक्कड़ी से मनोरंजन, ज्ञानवर्धन एवं अज्ञात स्थलों की जानकारी के साथ साथ भाषा एवं संस्कृति का भी आदान प्रदान होता है। घुमक्कड़ी मतलब घूमने से क्या होता है? भाषा, संस्कृति, इसका भी आदान प्रदान होता है। मतलब हम एक दूसरे जगह की भाषा के बारे में, वहाँ की क्या संस्कृति है, इसके बारे में समझते हैं। राहुल जी ने विभिन्न स्थानों के भौगोलिक वर्णन के अतिरिक्त वहाँ के जनजीवन की सुंदर झांकी प्रस्तुत की है। इन्होंने अपने लेखों में क्या प्रस्तुत किया है? भौगोलिक वर्णन और वहाँ के जनजीवन की सुंदर झांकियाँ प्रस्तुत की हैं। संकलित अंश राहुल जी की प्रथम तिब्बत यात्रा से लिया गया है, जो उन्होंने सन 1929 से 30 में नेपाल के रास्ते की थी। उस समय भारतीयों को तिब्बत यात्रा की अनुमति नहीं थी, इसलिए उन्होंने यह यात्रा एक भिखमंगे के छद्म वेश में की थी। उन्होंने यह यात्रा कैसे की थी? एक भिखमंगे के रूप में। इसमें तिब्बत की राजधानी ल्हासा की ओर जाने वाले दुर्गम रास्तों का वर्णन उन्होंने बहुत ही रोचक शैली में किया है। इस लेसन में उन्होंने क्या किया है? ल्हासा की ओर जाने वाले दुर्गम मतलब कठिन रास्तों का वर्णन बहुत रोचक शैली में किया है। इस यात्रा वृत्तांत से हमें उस समय के तिब्बती समाज के बारे में भी जानकारी मिलती है। तो आइए हम इनके लेसन को रीड करते हैं। वह नेपाल से तिब्बत जाने का मुख्य रास्ता है। फरी कलिटपुर का रास्ता जब नहीं खुला था तो नेपाल ही नहीं दुनिया की भी चीज़ें इसी रास्ते से तिब्बत जाया करती थीं। यह व्यापारिक ही नहीं सैनिक रास्ता भी था। मतलब ये व्यापार के लिए ही नहीं था बल्कि क्या था, सैनिकों के लिए भी रास्ता था। इसलिए जगह जगह फौजी चौकियाँ और किले बने हुए हैं जिनमें कभी चीनी पलटन रहा करती थी। आजकल बहुत से फौजी मकान गिर चुके हैं। आजकल वहाँ की स्थिति कैसी थी कि फौजी मकान गिर चुके हैं। दुर्ग के किसी भाग में, दुर्ग मतलब किला, किले के किसी भाग में जहाँ किसानों ने अपना बसेरा बना लिया है वहाँ घर कुछ आबाद दिखाई पड़ते हैं। ऐसा ही परित्यक्त एक चीनी किला था। क्या था? एक चीनी किला था। हम वहाँ चाय पीने के लिए ठहरे। लेखक और लेखक के मित्र वहाँ किस लिए ठहरे? चाय पीने के लिए ठहरे। तिब्बत में यात्रियों के लिए बहुत सी तकलीफ़ें भी हैं। मतलब कि तिब्बत में यात्रियों के लिए बहुत सी तकलीफ़ें भी हैं और कुछ आराम की बातें भी हैं। तकलीफ़ों के साथ साथ कुछ आराम की बातें भी हैं। वहाँ जाति पात छुआछूत का सवाल ही नहीं है। वहाँ क्या नहीं है? जाति पात ही नहीं है, छुआछूत नहीं है और ना औरतें पर्दा करती हैं। वहाँ की औरतें पर्दा नहीं करती, मतलब वहाँ पर्दा प्रथा नहीं है। बहुत निम्न श्रेणी के भिखमंगों को लोग चोरी के डर से घर के भीतर नहीं आने देते। निम्न श्रेणी मतलब कि जो बहुत करीब होते हैं उनको लोग चोरी के डर से घर के अंदर नहीं आने देते। नहीं तो आप बिल्कुल घर के भीतर चले जा सकते हैं, चाहे आप बिल्कुल अपरिचित हो, मतलब चाहे आपको कोई जानता भी ना हो तो भी आप घर के अंदर जा सकते हैं। तब भी घर की बहू या सासू को अपनी झोली में से चाय दे सकते हैं, वह आपके लिए उसे पका देगी। क्या कर देगी? चाय पका देगी। मक्खन और सोडा नमक दे दीजिए, मतलब वहाँ की चाय एक अलग प्रकार की बनती है। वहाँ की चाय में क्या क्या डलता है? मक्खन, सोडा और नमक, ये सब अगर आप वहाँ दे देंगे तो वह चाय चौड़ी में कूट कर उसे दूध वाली चाय के रंग की बना के मिट्टी के टोंटीदार बर्तन, खोटी टोंटीदार बर्तन मतलब एक मिट्टी का बर्तन होता है और उसमें टोंटी लगी होती है जहाँ से चाय बाहर निकलती है, मतलब तो उसमें रख के आपको दे देगी। यदि बैठक की जगह चूल्हे से दूर है, मतलब आपके बैठने का स्थान जहाँ चाय बन रही वहाँ से दूर है और आपको डर है कि सारा मक्खन आपकी चाय में नहीं पड़ेगा, तो आप खुद जाकर, मतलब आप वहाँ खुद जाकर अपनी चौड़ी में चाय मत कर ला सकते हैं। चाय का रंग तैयार हो जाने पर फिर नमक मक्खन डालने की ज़रूरत होती है। तो वहाँ की चाय कैसी होती है कि चाय बन जाने पर नमक और उसमें मक्खन डाला जाता है। परित्यक्त चीनी किले से जब हम चलने लगे तो एक आदमी राहदारी मांगने आया, मतलब रहने के लिए स्थान मांगने आया। हमने वह दोनों चटें उसे दे दी। शायद उसी दिन हम थोड़ला के आखिरी गांव, थोड़ला मतलब तिब्बती सीमा का एक स्थान है, उसके आखिरी गांव में पहुंच गए। यहाँ भी सुमति के जान पहचान के आदमी थे और भिखमंगे रहते भी ठहरने के लिए अच्छी जगह मिली, मतलब कि वहाँ पे क्या मिला, ठहरने के लिए अच्छी जगह मिली। 5 साल बाद हम इसी रास्ते लौटे थे। कितने लेखक कितने साल बाद इस रास्ते से लौटा? 5 साल बाद। और भिखमंगे नहीं, एक भद्र यात्री के वेश में घोड़ों पर सवार होकर आए थे। किस प्रकार आए थे? भिखमंगों की तरह नहीं बल्कि एक यात्री की तरह। किंतु उस वक्त किसी ने हमें रहने के लिए जगह नहीं दी और हम गांव के एक सबसे गरीब झोपड़े में ठहरे थे। तब कहाँ ठहरे थे लेखक? एक गांव के गरीब झोपड़े में। बहुत कुछ लोगों की उस वक्त की मनोवृत्ति पर ही निर्भर है। खासकर शाम के वक्त छड़ पीकर, छड़ मतलब एक नशीला पदार्थ जिसे पीकर बहुत कम होश हवास को दुरुस्त रखते हैं।
जब हमें सबसे विकट डांडा थोड़ला पार करना था, डांडा थोड़ला मतलब डांडा है एक ऊंची ज़मीन और थोड़ला मतलब तिब्बती सीमा का एक स्थान, उसको पार करना था। तब डांडे तिब्बत में सबसे खतरे की जगहें हैं। 16-17 हज़ार फीट की ऊंचाई होने के कारण उनके दोनों तरफ मीलों तक कोई गांव गिराव नहीं होते। नदियों के मोड़ और पहाड़ों के कोनों के कारण बहुत दूर तक आदमी को देखा नहीं जा सकता। इस जगह से ये जगह इतनी मतलब ऊंची होती है कि नदियों के मोड़ और पहाड़ों के कोनों के कारण बहुत दूर तक आदमी को देखा नहीं जा सकता। डाकुओं के लिए यही सबसे अच्छी जगह है। तिब्बत में गांव में आकर खून हो जाए तब तो खूनी को सज़ा भी मिल सकती है, लेकिन इस निर्जन स्थानों में मरे हुए आदमियों के लिए कोई परवाह नहीं करता। सरकार खुफिया विभाग और पुलिस पर उतना खर्च नहीं करती और वहाँ गवाह भी तो कोई नहीं मिल सकता। डकैत पहले आदमी को मार डालते हैं, उसके बाद देखते हैं कि कुछ पैसा है कि नहीं। हथियार का कानून न रहने के कारण यहाँ लाठी की तरह लोग पिस्तौल बंदूक लिए फिरते हैं। डाकू यदि जान से ना मारे तो खुद उसे अपने प्राणों का खतरा है। गांव में हमें मालूम हुआ कि पिछले ही साल थोड़ला के पास खून हो गया। शायद खून की हम उतनी परवाह नहीं करते क्योंकि हम भिखमंगे थे। कैसे थे? मतलब कुछ नहीं था उनके पास। और जहाँ कहीं वैसी सूरत देखते टोपी उतार, जीभ निकाल, कुची कुची मतलब दया दया एक पैसा कहते, भीख मांगने लगते। मतलब जहाँ कहाँ कहीं भी ऐसा देखते तो क्या करते लेखक? दया दया कहते हुए भीख मांगने लगते। लेकिन पहाड़ की ऊंची चढ़ाई थी, पीठ पर सामान लाद कर कैसे चलते। और अगला पड़ाव 16-17 मील से कम नहीं था। मैंने सुमति से कहा कि यहाँ से लड़कोर तक के लिए 2 घोड़े कर लो, सामान भी रख लेंगे और चढ़े चलेंगे। दूसरे दिन हम घोड़ों पर सवार होकर ऊपर की ओर चले। डांडे से पहले एक जगह चाय पी। दूसरे दिन लेखक कहाँ चले? घोड़ों पर सवार होकर ऊपर की ओर चले। डांडे से पहले एक जगह चाय पी और दोपहर के वक्त डांडे के ऊपर जा पहुँचे। डांडे मतलब ऊंची ज़मीन, वहाँ पे जा पहुँचे। हम समुद्र तल से 17-18 हज़ार फीट ऊंचे खड़े थे। हमारी दक्षिण तरफ पूरब से पश्चिम की ओर हिमालय के हजारों श्वेत शिखर चले गए थे। भीटे की ओर देखने वाले पहाड़ बिल्कुल नंगे थे। भीटे मतलब क्या होता है? टीले के आकार का एक ऊंचा स्थान।
तो वो कैसे थे? मतलब पहाड़ों पर कुछ नहीं था, ना वहाँ बर्फ़ की सफ़ेदी थी, ना किसी तरह की हरियाली। उत्तर की तरफ बहुत कम बर्फ़ वाली चोटियाँ दिखाई पड़ती थीं। सर्वोच्च स्थान पर डांडे के देवता का स्थान था। मतलब सबसे ऊंचे स्थान पर क्या था? डांडे के देवता का स्थान था, जो पत्थरों के ढेर, जानवरों की सींगों और रंग बिरंगे कपड़ों की झाड़ियों से सजाया गया था। अब हमें बराबर उतराई पर चलना था। चढ़ाई तो कुछ दूर थोड़ी मुश्किल थी, लेकिन उतराई बिल्कुल नहीं। शायद दो एक और सवार साथी हमारे साथ चल रहे थे। मेरा घोड़ा कुछ धीमे चलने लगा। मैंने समझा कि चढ़ाई की थकावट के कारण ऐसा कर रहा है और उसे मारना नहीं चाहता था। मतलब घोड़ा क्या चलने लगा? धीमे चलने लगा। धीरे धीरे वह बहुत पिछड़ गया और मैं, मतलब कि लेखक कहाँ डॉन क्विक्सोट की तरह अपने घोड़ों पर झूमता हुआ चला जा रहा था। जान नहीं पड़ता था कि घोड़ा आगे जा रहा है या पीछे। जब मैं जोर देने लगता तो वह और सुस्त पड़ जाता। मतलब कि लेखक जब जोर देने लगता तो घोड़ा कैसा हो जाता? और सुस्त पड़ जाता। एक जगह दो रास्ते फूट रहे थे, मतलब एक जगह से दो रास्ते निकल रहे थे, फूट रहे थे मतलब निकल रहे थे। मैं बाएं का रास्ता ले मील डेढ़ मील चला गया। मतलब लेखक ने कौन सा रास्ता लिया? बाएं का रास्ता लिया और मील डेढ़ मील मतलब 1 से 1.5 किलोमीटर तक चला गया। आगे एक घर में पूछने से पता चला कि लड़कोर का रास्ता दाहिने वाला था। फिर लौटकर उसी को पकड़ा। 4-5 बजे के करीब मैं गांव से मील भर पर था तो सुमति इंतजार करते हुए मिले। मंगोलों का मुंह वैसे ही लाल होता है और अब तो वह पूरे गुस्से में थे। उन्होंने कहा, मैंने 2 टोकरी कंडे फूंक डाले। कंडे मतलब गोबर के उपले, जिसे ईंधन के रूप में यूज किया जाता है। 3-3 बार चाय को गर्म किया। मैंने बहुत नरमी से जवाब दिया, लेकिन मेरा कसूर नहीं है मित्र, मित्र देख नहीं रहे हो कैसा घोड़ा मुझे मिला है।
From a distance you can
लेखक ने क्या कहा कि मेरा कसूर नहीं है, आप देख नहीं रहे कि मुझे कैसा घोड़ा मिला। मैं रात तक पहुंचने की उम्मीद रखता था। खैर, सुमति को जितनी जल्दी गुस्सा आता था उतनी ही जल्दी वह ठंडा भी हो जाता था। लड़कोर में वह एक अच्छी जगह पर ठहरे थे। यहाँ भी उनके अच्छे यजमान थे। पहले चाय सत्तू खाया। सत्तू मतलब कि जो कि चनों से बनाया जाता है।
और रात को गर्मा गर्म थुक्पा मिला। थुक्पा मतलब सब सत्तू या चावल के साथ मूली, हड्डी और मांस के साथ पतली लेई की तरह पकाया गया खाद्य पदार्थ ये खाने को मिला। अब हम तिड़री के विशाल मैदान में थे। अब लेखक कहाँ था? तिड़री के विशाल मैदान में, जो पहाड़ों के से घिरा टापू सा मालूम होता था, जिसमें दूर एक छोटी सी पहाड़ी मैदान के भीतर दिखाई पड़ती है। उसी पहाड़ी का नाम है तिड़री। पहाड़ी तिड़री क्या है? एक छोटी सी पहाड़ी का नाम है। तिड़री समाधिगिरी आसपास के गांव में भी सुमति के कितने ही यजमान थे। कपड़े की पतली पतली चिरी बत्तियों के गंडे ख़त्म नहीं हो सकते थे, क्योंकि बोधगया से लाए कपड़े के ख़त्म हो जाने पर इसी कपड़े से बोधगया का गंडा बना लेते थे। गंडा मतलब मंत्र पढ़कर गांठ लगाया हुआ धागा या कपड़ा वह बना लेते थे। वह अपने यजमानों के पास जाना चाहते थे। मैंने सोचा यह तो हफ्ता भर उधर ही लगा देंगे। मैंने उनसे कहा कि जिस गांव में ठहरना हो उसमें भले ही गंडे बांट दो, मगर आसपास के गांव में मत जाओ। इसके लिए मैं तुम्हें ल्हासा पहुंचकर रुपए दूंगा। लेखक ने क्या कहा कि तुम आसपास के गांव में मत जाओ, चाहे मैं इसके लिए तुम्हें ल्हासा पहुंचकर क्या दूंगा, रुपए दे दूंगा। सुमति ने स्वीकार किया। दूसरे दिन हमने भरिया ढूंढने की कोशिश की, लेकिन कोई ना मिला। सवेरे ही चल दिया। भरिया मतलब भारवाहक, जो कि भार उठा सकता था, लेकिन भार उठाने के लिए कोई नहीं मिला। सवेरे ही चल दिए होते तो अच्छा था, लेकिन अब 10-11 बजे की तेज़ धूप में चलना पड़ रहा था। तिब्बत की धूप भी बहुत कड़ी मालूम होती है। तिब्बत की धूप किस प्रकार की मालूम होती थी? बहुत कड़ी मतलब बहुत तेज़। यद्यपि थोड़े से भी मोटे कपड़े से सिर को ढाँक लें तो गर्मी ख़त्म हो जाती है। आप 2 बजे सूरज की ओर मुँह करके चल रहे हैं। ललाट धूप से जल रहा है, मतलब कि माथा धूप से जल रहा है और पीछे का कंधा बर्फ हो रहा है। फिर हमने पीठ पर अपनी अपनी चीज़ें ला दी, मतलब अपना अपना सामान लादा, डंडा हाथ में लिया और चल पड़े। यद्यपि सुमति के परिचित तिड़री में भी थे, लेकिन सुमति मतलब लेखक के मित्र के परिचित कहाँ पे भी थे, कहाँ पे थे? तिड़री में भी थे, लेकिन वह एक और यजमान से मिलना चाहते थे, इसलिए आदमी मिलने का बहाना कर सीकर बिहार की ओर चलने के लिए कहा। तिब्बत की ज़मीन बहुत अधिक छोटे बड़े जागीरदारों में बटी है। इन जागीरों का बहुत ज़्यादा हिस्सा मठों यानी कि बिहारों के हाथ में है।
अपनी अपनी जागीर में हर एक जागीरदार कुछ खेती खुद भी करता है, कराता है, जिसके लिए मजदूर बेगार में मिल जाते हैं।
I'm just sitting
खेती का इंतजाम देखने के लिए वहाँ कोई भिक्षु भेजा जाता है, मतलब भिक्षु मतलब कि जो भीख मांगता है, जो जागीर के आदमियों के लिए राजा से कम नहीं होता। सेकर की खेती के मुखिया भिक्षु नमसे बड़े भद्र पुरुष थे। वह बहुत प्रेम से मिले।
It's so beautiful.
हालांकि उस वक्त मेरा वेश ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए था। यहाँ एक अच्छा मंदिर था।
In the great
Buddha वचन अनुवाद की हस्तलिपि 103 पोथियाँ रखी हुई थी। मेरा आसन भी वहीं लगा। वह बड़े मोटे कागज़ पर अच्छे अक्षरों में लिखी हुई थी। वह हस्तलिपियाँ कैसे लिखी हुई थी? अच्छे मोटे कागज़ पे और अच्छे सुंदर अक्षरों में लिखी हुई थी। एक एक पोथी, मतलब एक एक पोथी 15-15 सेर से कम नहीं रही होगी। सुमति ने फिर आसपास अपने यजमानों के पास जाने के बारे में पूछा। मैं अब पुस्तकों के भीतर था, मतलब लेखक कहाँ था? पुस्तकों के भीतर था, इसलिए लेखक ने उन्हें जाने के लिए कह दिया। दूसरे दिन वह गए। मैंने समझा था 2-3 दिन लगेंगे, लेकिन वह उसी दिन दोपहर बाद चले आए। तिड़री गांव वहाँ से बहुत दूर नहीं था। हमने अपना अपना सामान पीठ पर उठाया और भिक्षु नमसे की विदाई लेकर चल पड़े।